रैप सॉंग्स में दो टाइप के नेम ड्रॉप होते हैं एक जब कोई रापर किसी अगले रापर को शाउट आउट देता है तब वो उस रापर का नेम ड्रॉप करता है और एक name drop तब होता है जब कोई rapper अपने ops को या फिर opponent को diss करता है So मैंने shout out वाले name drop के उपर already एक video बना दिया है So इस video में हम देखने वाले हैं 10 ऐसे track जिसमें तुभारे favorite rapper ने अपने opponent के लिए या फिर उन rappers के लिए जिनसे उनकी beef है उनका name drop किया है अपने track में So again a crazy unique or entertaining video होने वाला है for sure तुम इस video में enjoy करने वाले हो कुछ सीखने वाले हो So इस video को last तक देखना बिल बिल भी skip मत करना Video start करने से पहले check the song of the day गाने का नाम है प्यार फिर हो गया Artist है Bala featuring Sashank Sin ये track एक Hindi love song है और Bala भाई नी बहुत सही compose किया इस गाने को और Sashank भाई नी बहुत ही beautiful तरीके से पूरा गाना गाया है गाने की lyrics बहुत अच्छी है overall गाने की vibe बहुत अच्छी है बहुत अच्छे से mix master किया गया है गाना और गाने का overall video भी मुझे बहुत सही लगा तो मैंने इस गाने का link description में डाल दिया है link में click करना और comment में जाके drop कर देना तो rap bot की channel से आए हो rap bot नी भाई को धीर सारा प्यार भीज़ा है भाई लोगों ने बहुत सही काम किया है बिल्कुल support deserve करते है जो भाई लोगों को support करो okay let's come back to the video list start करने से पहले मैं बता देता हूँ कि मैंने उन्ही नेम ड्रॉप को add किया है जहां पिर rappers ने अपने opponent का real name drop किया हूँ या फिर rapper name drop किया हूँ for example अगर चिनके को बैंके बोला गया track में that didn't count as a name drop I hope you guys understand let's start the list okay let's start with the first track of our list और ये ऐसा track है जिसकी होज़से initially beef culture और disc culture बहुत जादा बूम हुआ है Indian hip hop scene या फिर देशी hip hop scene में गाने का नाम है समझ में आया क्या artist है M.E.W.E. इस track में M.E.W.E. one time में रफतार, डिवाइन और MC stand का name drop किया है रफतार का interview देखा में उसमें उसने बोला M.E.W.E. कमाया क्या मेरे B.D.O. पे जो भी पैसा तो जब ये track drop हुआ था उस समय किसीन expect मी किया था कि इस track में हमें name drops देखने को मिलने वाले है MC stand ने M.E.W.E. को जरूर diss किया था पर अगर हम बात करें रफतार की तो रफतार के साथ M.E.W.E. का collab आने वाला था Divine के साथ भी उतनी कुछ scene नहीं थी और इस track के drop होने के बाद M.E.W.E. बंटाई ने D.H.H. में खलबली सी मचा दी थी and rest is history Let's now move to the second track of our list जिसमें rapper ने अपने opponent के लिए name drop किया है और इस track का नाम है सेख चिली बाई रफतार और इसमें रफतार ने name drop किया है M.E.W.E. बंटाई गा इस पूरे diss track में रफतार ने सिर्फ एक जगह पे M.E.W.E. का name drop किया है और वो भी full name यूज नहीं किया है but still I will count it as a name drop और जैसा तुम सब को पता है ये track जो था वो reply track था M.E.W.E. बंटाई के track समझ में आया क्या का ओके लेट्स मूब तु थार्ड ट्रैक और इस ट्रैक का नाम है समझ मेरी बात को by M.E.S.Tand और इसमें M.E.S.Tand ने name drop किया है Divine और M.E.W.E. बंटाई का तो ये जो diss track है वो M.E.S.Tand के career के starting time के diss track है और ये diss track तुम्हें M.E.S.Tand की official YouTube channel पर दिखने को नहीं मिलेगा और M.E.S.Tand ने अपने career के start में ही industry के दो सबसे बड़े rappers से पंगे ले लिये थे और उन्हें subliminal नहीं दिया था सीधा उनका name drop किया था अपने track में And according to me that was a good move क्योंकि उस track की होज़से M.E.S.Tand को hype मिली और जब उनका track वटा drop हुआ उसने भी अच्छा perform किया Okay, let's now move to our next track और इस track का नाम है Maharani by Krishna जिसमें Krishna ने name drop किया है Mufar का So, ये name drop जो Krishna ने किया है This is a very creative name drop So, इस name drop के दो meaning है और क्या क्या meaning है वो तुमें पता है तो मैं बताने वाला नहीं हूँ और मैंने ये निटिस किया ये Krishna जब भी name drop करते है किसी rapper का diss करते हुए या shout out के लिए और फिर wordplay जरूर करते है Okay, let's check our next track of our list And this is one of my favorite Mufar track इस track का नाम है Bitch I'm a Dog और इस track में Mufar ने name drop किया है Raga का Again, बहुत ही creative तरीके से name drop किया गया है और इस type के name drop ऐसे होते है जब तुम track खतम करो के सुनना तो वो name drop तुम्हारे दिमाग में रह जाता है So, Ravi Mishra जो है वो Raga का real name है इसमें Mufar ने Raga का name drop किया है उनकी original name यूज़ करके फिर हमें ये भी बता दिया कि वो Raga के बारे में बात नहीं कर रहे है पर indeed वो Raga के बारे में ही बात कर रहे थे थोड़ा complex कर दिया मैंने but I think तुम समझ गए होगे Okay, let's move to our next track और इस track का नाम है चाभी वाला बंदर by Divine और इसमें name drop किया गया है M.V.O. Bantai का M.V.O. Bantai तुम बहुत आड़ नहीं है M.V.O. Bantai तुम बहुत आड़ नहीं है So, ये जो diss track था वो पहला diss track था M.V.O. Bantai के लिए Divine के साइड से Personally, मुझे ये उतना पसंद नहीं आया था अगर हम Divine के स्टैंडर को देगे तो उसके साब से मुझे इस track में उतना मजा नहीं आया था पर हम अगर हम name drop की बात करें तो Divine ने इस track में M.V.O. Bantai का Okay, let's move to our next track of the list And again, this track is a reply of previous track Gani का नाम है Gali का कुता by M.V.O. Bantai और इसमें name drop किया गया है Divine का M.V.O. Bantai का ये diss track बहुत ही crazy था और इस diss track में M.V.O. Bantai ने Divine को easily out sign कर दिया था And obviously, we saw the name drop of Divine in this track as well Okay, let's move to our next track और ये एक ऐसा diss track है जिसमें आज तक की DHH के history में सबसे जादा name drop किया गया है And the track is असले hip-hop by Chenke जिसमें Chenke ने name drop किया है Honey Singh, Badisha, Pradhan, Ikka, Lil Goloo और भी बहुत सारे Indian rapos का Chenke ने इस track में कुछ rapos का name drop as a shout out भी किया है पर mostly जितने rapos है उनको Chenke ने as a diss name drop किया है Chenke एक ऐसे rapper है जिनकी belief या फिर जिनकी thinking बहुत ही different है बाकी rappers है And this is the reason उनकी जो अभी की fanbase है वो है तो बहुत strong पर वो बहुत limited हो गई है Okay let's move to our next track and this one is one of the most brutal diss track in DHH गाने का नाम है Gauntlet 2.0 by Rap Demon और इसमें name drop किया गया है Sunny Khan Durani और Chenkega This track में Chenke का real name यूज किया है जो की है और जब मैंने DHH के top 10 diss track की list मनाई थी उसमें ये track दूसरे number पे था This is a insane diss track तीन beats इसमें use हुए है और Rap Demon ने कोई का सर नहीं छोड़ी है इस diss track में Okay so it's time to check our last track of our list और इस track का नाम है Run Sunny Milton Diss by Sikandar Kalo और इसने Sikandar Kalo उने name drop किया है Sunny Malton का इसके पहले भी मैंने एक वीडियो में बोला था कि Sikandar Kalo is that kind of rapper जिससे तुम कभी भी beef करना नहीं चाहोगे I think इस track में Sikandar Kalo ने अपने आपको restrict किया है पर अगर Sikandar Kalo चाहे ना He can kill any rapper in his track और ही जो Sikandar Kalo और Sunny Malton का beef था उसको मैंने top 10 DHH के beef में explain भी किया है तो तुम वो वीडियो देख सकतो गर तुमें इस beef के बारे में पता नहीं है तो And here's Sikandar Kalo ने Sunny Malton का name drop भी किया है Okay, so this was it, this was the video इसमें हमने 10 DHH के track देखे जिसमें rappers ने अपने opponent का name drop किया है Not as a shout out, but as a diss और हाँ, इसके अलावा बहुत सारे tracks है जिसमें name drop किया गया है तो मैं इस वीडियो का जब second part बनाऊंगा तो उन track को भी जरूर अड़ कर दूँगा So this was it, अगर तुम इस वीडियो में entertain हुए Do let me know in the comment, अगर तुम शैनल पे पहली बार आए हो Make sure to subscribe the channel अगर तुम शैनल को पहले से भी देख रहे हो, अभी तक subscribe नहीं किया है तो क्या कर रहे हो भाई, चैनल को जल्दी से subscribe कर लो, ठीक है अपने भाई को support करो अगर तुम Instagram पे follow करना चाहते हो, link description में अगर तुम Discord जोइन करना चाहते हो, और मुझसे बात करना चाहते हो, one on one तो मैं Discord में हफ्ती में एक दिन आता हो, तो मुझसे one on one बात कर सकते हो को कोई सबाले तो पूछ सकते हो, और मजे करेंगे, जोइन कर लो, ठीक है और अगर तुम मेरा सौट चैनल सब्सक्राइब करना चाहते हो, छूटी वीडियो तिखना चाहते हो, तो उसका link पी description में है So this was it, thanks for watching the video, thanks for showing all the love, all the support, thanks again, thanks a lot